हेलो एवरीवन वेलकम अगेन टू लंग्रे देतिबन आजम करने वाले हैं भारतिय रास्ट्रे आंधोलन और भारत में 1857 की क्रामती से संबंदित बहुत ही महत्पून प्रेस्टनौ तो चलिए देखते हैं कि इन में से कितने के जो हैं आंसर आप दे पाते हैं और जिनके नह नहीं दे पाते हैं तो उनके आंसर जो हैं वो आप जान लिजिए कोईशन वन देखें अंगरेजों ने फोर्ट सेंट जॉर्ज के लिए का निर्मान कब कियां पंदरह सो पांच इसवी केरल में 1649 इसवी दिल्ली में 1644 इसवी मदरास में और 1644 इसवी बंगाल में तो फट सेंड जॉर्ज के लिए का निमान कब किया था ठीक है तो यहाँ पर जो है आपको यह भी पता चलेगा कि किस वर्स किया गया और कहां पर किया ये भी आपको याद रखना है तो यहाँ पर आंसर जो रहने वाला है वो बिलकुल सही आंसर है आपसन सी 1644 इसवी मदरास में 4 सेंड जॉर्ज के लिए कर रिमान किया अंगरी जो ने नेक्स्ट देखे जोरावर सिंग बारहट इंपोर्टेंट लाइन है 1857 की क्रांती से संबंदित है ठीक है और राजिस्थान से भी संबंदित है तो जोरावर सिंग बारहट ने किस वाय स बारहट ने बंब भेका था 1857 की क्रांती के समय तो देखिये क्या रहने वाला है अंसर लोर्ड कैनिंग लोर्ड हॉर्दिञ्स ज़नेरल डाइर या लोर्ड डल हो जी तो बिलकुल आंसर जो है वो सही लोर्ड हॉर्दि ठीक है वाइ सराए लोर्ड हॉर्दिग पर स्थान के संदर में भी 1857 की क्रांथी और भारत के संदर में दोनों ही जो है वो आपकी इस लिबस में दिये हुए हैं तो यहां भारत के संदर में पूछा गया है 21 मइ 1857, 10 मझे 1857, 28 मझे 1857 या 4 जून 1857 तो बताईए सही आंसर क्या रहेगा कि भारत में 1857 की करांती कब शुरू हुई और कहां से प्रारंब की गई तो इसका जो सही आंसर रहेगा मैं सभी के अंत में कमेंट देखूंगी अभी आपको क्या करना है प्रस्न जो है वो ध्यान से पढ़ना है चार ओप्शन देखने है ध्यान से और आंसर लगाने की कोशिश करना है जिनको आता है वेरी गुड जिनको नहीं आता है तो वो सुनते चलिए इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा 10 मई 1857 इस वी और कहां से प्रारंब होती है मेरट से प्रारंब होती है ठीक है और राजि नित्रत्व करता जिरोंने 1857 की क्रांती में यहां जगे जगे पर नित्रत्व किये रानी अवंती बाई जो है वो फैजावाद से रानी लक्षमी बाई जांसी से कोवर सिंग बिहार से या नाना साहिव कानपूर से तो सोचिए इसमें से तीन आंसर तो बिल्कुल सही है यानि एक प्रशन में आपको चार उत्तर मिलेंगे कितने मिलेंगे आपको चार उत्तर मिलेंगे एक तो इसी प्रशन का उत्तर मिलेगा ठीक है कि इसमें से कौन सा गलत है तो गलत के बाद भी मैं आपको बताऊंगी कि उसका सही आंसर क्या है तो देखिए यहाँ पर जो है नाना साहिब जो है वो कानपूर से नेतरत्व कर रहे थे बिल्कुल सही है कुमर सिंग बिहार से कर रहे थे रानी लक्षमी भाई जहांसी से कर रही थी लेकिन रानी अवंती भाई जो है वो पैजावाद से नहीं कर रही थी यह गलत हो गया, इसका सही आंसर क्या है कि मांदला कहा है, यूपी में है तो यहाँ से जो हैं यह करती है नित्रत्थो, तो याद रखिएगा बच्चे जो हैं रानी अवन्ति भाई के बारे में बूल जाते हैं, रानी अवन्ति भाई या डॉक्टर बियार अमबेटकर तो बहुत ही जो है सटीक नोट से यदि आप लोग पढ़ रहे हैं अच्छी किताबों से आप जो है अध्यन कर रहे हैं तो आंसर आपको पता होगा क्योंकि आपकी ही किताबों से उठाए गए ये सभी प्रश्ण है पेरियर के नाम से किसे जाना जाता है दादा भाई नरोजी को जाना जाता है बिल्कुल गलत है स्वामी विवेकानन्द इनको भी नहीं जाना जाता नहीं डॉक्टर बियारम बेटकर को आंसर क्या है इसका ईवी रामा स्वामी कुश्यन नमबर 6 देखें गुलाम गिरी नामक पुस्तक के रचिता कौन थे एनी बेसेंट गोविंद गिरी जोतिबा फूले या सावित्री बाई फूले तो बताईए इसका सही आंसर क्या रहेगा तो ये सबी प्रस्ण जो है वो आपकी किताबों से ही उठाए गए है तो इंपोर्टेंट है क्योंकि कोई भी प्रस्ण जो आपके एक्जाम में पूछा जा सकता है तो गुलाम गिरी नामक पुस्तक जो है वो किसकी द्वारा रचित है एनी बेसेंट के द्वारा गोविंद गिरी के द्वारा जोतिबा फूले जोतिबा फूले ने गुलाम गिरी नामक पुस्तक की रचना की कौन सा सुमेले तो नहीं है तो अब एक और ऐसा प्रस्ण जहां आपको चार उत्तर मिलेंगे एक ही प्रस्ण में बंगाल विभाजन 1906 में हुआ मुसलिम लीग की इस्थापना यहां पर लिखा है इस्थापना 1906 इसवी में हुई गांदी इर्विन समझोता 1931 में या भगत सिंग को फासी जो है वो 1931 में दी गई तो बताईए इन में से जो आंसर है वो क्या रहने वाला है बंगाल विभाजन जो है वो 1906 में हुआ था मुस्लिम लिख की सापना 1906 में हुई गांदी इर्विन समझोता 1931 में या भगत सिंग को फासी 1931 में तीन सही है एक गलत है तो यहां जो गलत है वो क्या है बंगाल विभाजन 1906 इसवी में तो आंसर जो क्या रहेगा इसका 1905 रहेगा यदि यहां 1905 लिखा होता तो यह बिल्कुल सही होता और इस विभाजन की जो घोषना है वो किसने की थी लॉड करजने की थी उस समय जो वाइस अराय थे लॉड करजन इनके द्वारा बंगाल विभाजन किया गया था ठीक है और राजनितिक विरोध के बाद जो है वो 1911 इसवी में बंगाल का पुन है एकिकरन कर भी दिया गया था ठीक है कुशन 8 है लखनव में 1857 के विद्रो का नेतरतों किसने किया बेगम हजरत महल ने तात्या टोपे ने लक्षमी बाई ने या कुमर सिंग ने तो इन चारों के आपको पता होने चाहिए अभी हमने बात की थी कि लक्षमी बाई जन्होंने जासी से नितरतों किया था 1857 की कुमर सिंग इन्होंने जो है कहां से किया था बेहार से किया था तात्या टोपे जो है इन्होंने कहां से किया था तो इन्होंने जो है वो कानपूर से किया था, नाना साहिब भी थे यहाँ पर, तो अंत में जो है वो क्या बच गया, बीगम हजरतो महल, ठीके इन्होंने कहां से किया, लखनों से किया, ध्यान रखें, प्रातना समाज की स्थापना किस स्थान पर हुई थी, दिल्ली में, जै तो क्या रहेगा A, B, C, D चार मैंसे जो है वो आप लगाएं और देखें कि जितने प्रशन आज हम करने वाले हैं उस मैंसे कितने आपके सही हैं कितने गलत हैं तो यह टैस्ट जो भी आप देते हो तो जहां पर आपको ऐसा लगता है कि इस टॉपिक में जो हैं हम कमजोर हैं तो उस टॉपिक को जो है वो आप दुबारा से तयार करें अच्छे से तयार करें ठीक है तो यहां जो आंसर रहेगा वो है बंबई प्रातना समाज की स्थापना जो है वो बंबई में होती है किसके द्वारा की जाती है आत्मा राम पांडूरं के द्वारा की जाती है ठीक ब्रेटिश अंसत में 1858 में कानून पास कर इस्टी इंडिया कंपनी से अधिकार चीन लिए और D option देखिए कॉंगरेस का प्रथम अधिवेशन 28 दिसंबर 1885 इसवी में हुआ तो इन चारों में से तीन बिल्कुल सही हैं तो यहां पर भी देखिए काफी जो हैं इनफॉमेशन आपको यहां मिलने वाली है ठीक है यह प्रस्ण जो है वो भारती राश्ट्रि आंदोलन से उठाया गया है इसी चैप्टर से तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो क्या रहेगा कि श्याम जी क्रश्न वर्मा ने लंदन में कहां पर लंदन में वीर सावरकर की साहता कीती बिल 28 दिसंबर 1885 बंबई में होता है पहले पूना में तै हुआ था लेकिन पूना में जो है वो बीमारी फैलने की वज़े से बाद में इसको बंबई सिफ्ट किया गया तो प्रथम अध्वेशन होता है यहां 28 दिसंबर 1885 को तो गलत क्या है यहां पर यह गलत है कि गांदी जी की रचना स्वामी दयानन सरसती ने की कब और कहां की 1873 में अजमेर में की 1874 उदयपुर में की 1880 भीलवाड़ा में की या फिर जैपुर में की 1883 में तो बताइए इसका जो सही आंसर रहेगा वो क्या रहेगा तो देखिए बहुत ही चुनकर जो है वो प्राशन यहां पर रखे गए हैं ताकि आपका टॉपिक जो है जहां पर जो भी आपके प्रॉब्लम आ रही है जिस भी कुश्चन में तो उसी से सम्मंदी टॉपिक जो है उसको आप दुबारा से क्लियर करें उसे दुबारा पढ गई एक भी प्रस्ण ऐसा नहीं है जो बुके बाहर का हो भारती राश्च्रियां कॉंग्रेस के प्रतम अधिवेशन में कितने प्रतिनिदियों ने भाग लिया एकत्तर प्रतिनिधी स्त Tier प्रतिनिधी तीहत्तर प्रतिनिधी और पहात्र प्रतिनिधी तो बताइए भारती रास्टिय कॉंग्रेज का जो प्रथम अधिवेशन होता है। 28 दिसंबर 1885 को इस में कितने प्रतिनिदी भाग लेते हैं तो ये चीज में आपको जो है वो बता देती हूं कि आप लोग जो है वो RBSC प्लस NCRT इन बुक को जो है वो तयार करें बहुत अच्छे से RBSC आप पहले पढ़ चोके हैं NCRT को भी तयार कर लें ठीक है आपका जो question पेपर आएगा वो इन ही पर आधारित होगा इसका जो सही आंसर रहेगा वो है बहातर प्रतिनिदी अगला देखें 1857 के सिपाही विद्रों के दोरान भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड अलहोजी, लॉर्ड कैनिंग, लॉर्ड वैले जली और लॉर्ड हैडिंग् 1857 के सिपाही विद्रों के दोरान भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? ऐसे भी पूछा जा सकता है कि प्रतम सुतंतरता संग्राम कब हुआ 1857 में? तो इसे समय भारत के गवर्नर जनरल कौन रहे? तो इसका आंसर क्या रहेगा? लॉर्ड कैनिंग रहे और ये अंतिम भारत के गवर्नर जनरल भी थे? नेक्स्ट देखें, होम रूल की स्थापना किसने की? बाल गंगा दर्तिलक, एनी बेसेंट, लाला हर्द अयाल या दादा भाई नौरो जी? बताइए इसका जो सही आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? होम रूल लिक की स्थापना किसने की थी? बाल ग पूर्टीन का और वो है बाल गंगा धर तिलक, ठीक है? चलिए, नेक्स्ट देखें, आप कुश्चन के आंसर लगाते जाएए, लास्ट में मैं सभी के देखूंगी, निम्ने मैं से किस आंदोलन का संबन जो है वो गांदी जी से नहीं था, यानि तीन आंदोलन का तो है, स संबन जी से संबन दित नहीं है जो, तो बिलकुल सटीक आंसर जो है, वह है, स्वदेशी आंदोलन, इस से संबन दित नहीं, ठीक है? कुर्शन 16 देखें, 1857 इसवी की भारतिय विद्रोह प्रारम हुआ, 1857 इसवी का जो भारतिय विद्रोह है, वो कहां से प्रारम हुआ, त ठीक है ओप्शन देखें यहाँ पर चार ओप्शन है आपके पास तो बिल्कुल यहाँ पर जो क्रम है वो लगाई यह सबसे पहले जो है वो भारतिय विद्रो प्रारंब कहां से हुआ यहाँ पर जो है वो आप लोग आंसर जो है वो क्या लगा रहे हैं यहाँ पर गलती के संभावना जो है वो अधिक हो जाती है देखें यहाँ जो आंसर रहेगा वो रहेगा तीन चार एक दो यानि सबसे पहले बैरक पूर छावनी जो है यहाँ से विद्रो प्रारंब होता है ठीके, और क्राम्ती जो है वो यहां से बढ़ जाती है, मेरट से उसके बाद जो होता है लखनव और उसके बाद कानपर यह आपको ध्यान रखना है, ठीके, कई बच्चे जो है सबसे पहले मेरट को लगा देंगे तो जब ऐसे क्रम जो है वो पूछ लिया जाता है तो आपको ध्यान में रखना है बैरकपूर छाबनी यहां से विद्रो होता है उसके बाद मेरठ फिर उसके बाद लखनव और उसके बाद कानपर गोद निशेद नीती किसने चलाई लौड कैनिंग ने 1856 में लौड अलहुजी ने 1848 में लौड बैले जली 1856 में या इन में से कोई नहीं कुश्चन 17 का जो है वो आंसर दें पटापट से गोद निशेद नीती किसने चलाई तो बताईए इसका जो आंसर रहेगा वो क्या रहेगा लौड कैनिंग रहेगा लौड डलहुजी रहेगा वैले जली कौन रहेगा इसमें तो गोद निशेद नीती बोलें या फिर अगर मैं इसको हडप नीती बोलूँ बिल्कुल सही रहेगा इसका जो आंसर रहेगा लौड डलहुजी जिन्होंने 1848 इसमें हडप नीती या गोद निशेद नीती चलाई थी ठीके तो लौड डलहुजी जो है उन्होंने यहाँ पर जो है क्या किया था कि जब ब्रिटिस जो थे यहाँ पर भारत पर जो इनका कबजा हो गया था इनका राज कायम हो गया था तो उन्होंने क्या युक्ती निकाली यहां पर और नियंतरन यहां बना रहे कि राजा जो कि जिनके संतान नहीं है तो वो किसी और को गोध नहीं ले सकते ठीके गोध निशेज यानि गोध नहीं लेना ठीके और यदि वह किसी को गोध लेते भी हैं तो वो राज्य का उत्रादिकारी नहीं बन सकता है तो यहाँ पर अंग्रेज जो थे वो बहुत ही चालाग थे और ऐसी ही नीतियां जो है वो भारत में उन्होंने लागू की महात्मा गांधी को सर्व पर्थम राष्ट पिता किसने कहा राष्ट पिता के नाम से किसको जाना जाता है महात्मा गांधी को सबी जानते हैं लेकिन इनको कहने वाले कौन थे जवाहर लाल नहरू बल्लब भाई पतेल सी राजगोपालाचारी या सुभाशंद्र बोस यहां जो अंसर रहेगा वो है बिल्कुल सुभाचन बोसने में ठीक है जिनको याद है वो तो फटापट से लगा देंगे चोरी चोरा कान जो है वो या चोरा चोरी कान 1922 में कहां पर हुआ था किस जगे पर हुआ था कोरकपुर में हुआ बंदायू में गाजियाबाद में औ और बल्या में तो इन चारों में से जो सही आंसर रहेगा वो क्या रहेगा चोरा चोरी कान 1922 में होता है तो उस जगे का आपको नाम बताना है कहां से शुरू हुआ था जिसके बाद गांदी जी जो है असायोग आंधोलन को वापस ले लेते हैं तो बिल्कुल आंसर रहेग गोरक उसे ठीक है नेक्स्ट देखें कौन सी घटना जो है वो जल्या वाला बाग हत्याकान से पहले घटी असायोग आंधोलन रॉलेक्ट एक्ट सामप्रदाइक अवार्ड या सायमन कमीशन का आना तो यहां पर जो सभा हो रही थी वो क्यों हो रही थी उसका क्या कारण र होता है ठीक है जिसके लिए सभा जो है वो बठाई गई थी तो इसका जो सही आंसर है वो है रॉलेक्ट एक्ट तो ध्यान रखिए रॉलेक्ट एक्ट जिसको हम काला कानून भी बोलते हैं इसके बाद जो है वो जलिया वाला बाग हत्याकान की घटना होती है ठीक है तो यह को कुछला जाए बिना उनसे कुछ भी पूछे ठीक है तो इसी के विरोध में जो है वो जलिया वाला बाग में जो है वो लोग इखटा होते हैं और यहां पर जो है जनरल डायर के द्वारा क्या की जाती है गोली बारी करवाई जाती है जिसमें बहुत सारे आम जन जो है वो निर्गुन धारा के सगुन धारा के उपरोक्त दोनों या इन में से कोई नहीं तो बताईए इसका आंसर क्या रहेगा संत दादू दयाल कौन सी धारा के समर्तक थे तो यह 1857 की क्रांती का प्रश्ण भी नहीं है और भारती राष्टी आंदोलन का भी नहीं है तो यहां पर इसका आंसर रहेगा निर्गुन धारा के समर्तक थे यह मूर्टी पूजा में बिल्कुल बिलिफ नहीं करते थे शर ٹॉमस मुन्रो का भूर आजस्व बंदोवस्त से सम्मंद है इस्थाई बंदोवस्त, महलवारी बंदोवस्त, रयतवारी बंदोवस्त या कोई नहीं किसे है, क्या option A सही रहेगा, option B सही रहेगा, या option C सही रहेगा, बताईए तो देखिए यहाँ पर जो आंसर सही रहने वाला है वो है रियत वाड़ी बंदोबस्त ठीक है नेक्स्ट देखें हमीर रासोग्रंत किसके द्वारा रचित है नयन चंसूरी हमीर शिशोदिया जोद राज या हमीर देव चौहान जिस्थान से संबंदित है इसको कई बार आप कर भी चुके हो मैंने आपको डेटेल में हर चीज बताई भी है तो यहाँ पर जो है यह प्रस्ण जो है वो एक अलग से यह भी आ गया है हमीर रासो ग्रंद किसके द्वारा रचित है कई बार बताया है जोद राज की द्वारा रचित है तो इस तरीके से आज हमने 1857 की करांती से संबंदित प्रस्ण किये हैं और राश्ट्री आंदोलन से संबंदित प्रस्ण किये हैं ठीक है तो लगबग जो है हमने कई प्रशन कर लिये हैं और यहाँ पर अगर हम नंबर की बात करें तो 21 प्रशन हमने किये हैं दो प्रशन जो कि आपके राजिस्थान चीके से संबंदित रहे हैं तो चलिए करते रहिए तैयार इसी तरीके से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थेंक यू